Hello friends, welcome to VDV Education Point. सबसे पहले आप सभी का धन्यवाद हमारे चैनल से जुड़ने के लिए। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। तो चलिए बिना देर के आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हमारे होंगे most important MCQ की सीरीज जो आपका नेट एग्जाम अभी आ रहा है उसके लिए। फ्रेंड्स, आपको कंपटीशन में बनाए रहने के लिए काफ़ी मेहनत करनी होगी क्योंकि काफ़ी सारे जो बच्चे हैं पिछले साल के भी हैं और इस साल के भी ऐड कर दिए गए हैं कोरोना की वजह से। ठीक है, तो आपको अच्छी तैयारी रखनी है अक्टूबर में आने वाले एग्जाम के लिए। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Best of luck for your exam. Question हमारा है, persons with disability act was passed in. विकलांग व्यक्ति अधिनियम पारित किया गया था। जो विकलांग व्यक्ति अधिनियम है वो कब पारित किया गया था? 1986 के अंदर, 1992 के अंदर या 1995 में या फिर 2006 के अंदर। तो देखिए बात कर लेते हैं इन सभी के बारे में। तो 1986 में फ्रेंड्स क्या हुआ था, हमारी एजुकेशन पॉलिसी आई थी और ये जो आपकी सेकंड एजुकेशन पॉलिसी थी, क्योंकि जो हमारी फर्स्ट एजुकेशन पॉलिसी थी वो 1968 में आई थी। ठीक है, आज़ादी के बाद अगर हमारी पहली एजुकेशन पॉलिसी की बात करें तो 1968 थी, सेकंड एजुकेशन पॉलिसी 1986 थी और थर्ड एजुकेशन पॉलिसी जो हमारी 2020 के अंदर आई है, ये हमारी थर्ड एजुकेशन पॉलिसी है। हाँ, एक एजुकेशन पॉलिसी जो 1986 की पॉलिसी उसको रिवाइज किया गया था तो उसी को 1992 की पॉलिसी के नाम से या प्रोग्राम ऑफ एक्शन के नाम से जाना जाता है। 1995 में आपका आया था पर्सन विद डिसेबिलिटी एक्ट। ठीक है, ये आपका 1995 में था। 2006 के अंदर पॉलिसी आई थी, नेशनल पॉलिसी डिसेबिलिटी के ऊपर। ठीक है, नेशनल पॉलिसी आई थी डिसेबिलिटी के ऊपर 2006 में। हाँ, अब आपसे 2020 की यानी कि जो नई हमारी एजुकेशन पॉलिसी आई है उसके बारे में भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जैसे कि इसका चेयरमैन कौन था, तो इसके जो चेयरमैन थे वो थे, अध्यक्ष जो थे वो इसके कस्तूरी रंगन थे। और साथ ही साथ इसका जो सिस्टम है एजुकेशन का वो आपका चेंज करके 5 3 3 + 4 कर दिया गया है। काफ़ी और भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो आपकी न्यू एजुकेशन पॉलिसी से आ सकती हैं, तो फ्रेंड्स न्यू एजुकेशन पॉलिसी को भी ज़रूर पढ़ लीजिएगा।
अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, styles of leadership which are based on authority. Authority के बेस पर आपके जो लीडरशिप यानी नेतृत्व की शैली जो अधिकार पर आधारित है वो कौन सी है आपकी, ठीक है। ऑटोक्रेटिक लीडरशिप और पैटर्निस्टिक लीडरशिप है, यानी कि निरंकुश नेतृत्व और पितृसत्तात्मक नेतृत्व है, या फिर डेमोक्रेटिक और पार्टिसिपेटिव लीडरशिप है, लोकतांत्रिक या सहभागी नेतृत्व इसको बोलते हैं, फ्री रेन और लेजिस्लेटिव लीडरशिप है, ठीक है। फ्रेंड्स ये देखो जो डेमोक्रेटिक है उसको पार्टिसिपेटिव भी कहते हैं, जो फ्री रेन लीडरशिप है उसी को लेजिस्लेटिव लीडरशिप कहते हैं। तो ये इन्हीं के नाम है, ये आपको याद रखने हैं। और लास्ट में आपको दिया गया है ऑल ऑफ द अबो। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, आपको यहाँ पे अथॉरिटी पूछी गई है ना कि ऑटोक्रेटिक, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि ये सारी ही सारी जो नेतृत्व की शैली है ये अधिकार पर आधारित है। तो ऑल ऑफ the above इसका राइट आंसर रहेगा। और साथ में नेतृत्व की शैलियों के बारे में बात भी कर लेते हैं क्योंकि एग्जाम में कई तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो जिस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसके अकॉर्डिंग हमने कुछ यहाँ पे थ्योरी पुट की है, तो उसके अकॉर्डिंग हम देख लेते हैं। देखिए जो ऑटोक्रेटिक या अथॉरिटेरियन जो लीडरशिप होती है, ये इसमें लीडर के पास पावर होती है, इनकी सेंट्रलाइज जो पावर होती है वो लीडर के पास होती है। तो क्वेश्चन ये बनता है कि जो सबसे ज़्यादा यानी कि लीडर के पास पावर कौन सी शैली में रहती है, तो ये आपकी ऑटोक्रेटिक लीडरशिप में यानी कि अथॉरिटेरियन के अंदर रहती है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि कौन सी शैली का जो लीडर है वो ऑर्डर देता है या टास्क को असाइन करता है, ड्यूटीज़ को असाइन करता है, किसके बिना, कंसल्टिंग के बिना, यानी कि वहाँ पे कोई सलाह वो नहीं लेता है, वो एम्प्लॉय को सीधे ऑर्डर देता है, उनको काम देता है, उनको ड्यूटी देता है। तो ये आपका ऑटोक्रेटिक में आएगा। तो यहाँ से तीन चार क्वेश्चन आपके बन जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस शैली को जो है ये भी पूछा जा सकता है कि ऑटोक्रेटिक जो लीडरशिप है वो किस तरह की होती है, वो नेगेटिव मानी गई है, ठीक है। और ऐसा भी हो सकता है क्वेश्चन कि कौन सी जो लीडरशिप का जो स्टाइल है वो आपका थ्रेट्स और पनिशमेंट के ऊपर बेस्ड है, तो ये आपका क्या है, ऑटोक्रेटिक यानी कि अथॉरिटेरियन लीडरशिप है। तो ये तीन चार क्वेश्चन आपके यहाँ से बन जाएंगे फ्रेंड्स, इसको ध्यान से पढ़ लेना। उसके बाद बात कर लेते हैं डेमोक्रेटिक और पार्टिसिपेटिव लीडरशिप की। जो पार्टिसिपेटिव और डेमोक्रेटिक जैसे कि नाम से ही पता है, ये क्या करती है, अथॉरिटी को डिसेंट्रलाइज कर देती है, ठीक है। यहाँ पे जो लीडर होता है वो अपने सबॉर्डिनेट से कंसल्टेशन लेता है, यानी कि वो उनकी सलाह मशवरा लेता है, उसके बाद जो है अपने जो एम्प्लॉय है उनको काम देता है, ठीक है। वो पॉलिसीज़ या फिर कोई भी प्लान उसको फ्रेम करना है तो वो अपने जो भी उसके नीचे काम करने वाले थे, जो, जो भी उसके साथ काम करने वाले होते हैं उनसे सलाह मशवरा के बाद ही क्या करता है, वो काम देता है। और साथ ही साथ वो जो है अगर उसके साथ वाले कोई डिसीजन बनाते हैं या मतलब उनको कोई किसी की सलाह चाहिए होती है, तो अगर उसके साथ काम करने वाले डिसीजन मेकिंग में उसका हेल्प करते हैं तो वो क्या करता है, उनको इनकरेज करता है। तो अगर हम बेस्ट टाइप की बात करें, डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेटिव लीडरशिप जो है अच्छी तरह की जो है शैली मानी गई है और अच्छी तरह का स्टाइल जो है लीडरशिप का माना गया है। उसके बाद आपकी लेजिलस फेयर या फ्री रेन लीडरशिप आती है। यहाँ पे पावर और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को अवॉइड किया गया है लीडर के द्वारा। लीडर क्या करता है, अपने सबॉर्डिनेट की को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देता है कि आप लोग जो है अपने आप डिसीजन लो, अपने आप जो है काम करो, जो भी काम होगा वो आपका अपना काम होगा, ठीक है। जो गोल्स होंगे वो आपके अपने गोल्स होंगे, ठीक है। खुद गोल्स को डिटरमाइन करता है, वो कोई डायरेक्शन यहाँ पे प्रोवाइड नहीं करता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सा ऐसा लीडरशिप का स्टाइल है जहाँ पे लीडर कोई डायरेक्शन नहीं देता है, तो वो आपकी है लेजिलस फेयर के अंदर कोई डायरेक्शन यहाँ पे नहीं दी जाती है, ठीक है। जो वर्कर होते हैं वो अपने आप काम करते हैं, उनकी काम करना या उनकी कोई भी जो प्रॉब्लम आती है तो उनके ऊपर वो अपने आप काम करते जाते हैं। तो यहाँ पे लीडर का जो रोल होता है वो माइनर रोल होता है। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि कौन सी लीडरशिप स्टाइल के अंदर जो लीडर है वो माइनर रोल प्ले करता है या बिल्कुल ही कम रोल प्ले करता है, तो वो आपका जो आता है लेजिलस फेयर के अंदर। नेक्स्ट आपकी जो है पैटर्नलिस्टिक लीडरशिप है। पैटर्नलिस्टिक लीडरशिप के अंदर क्या होता है, जैसे हमारे फादर होते हैं, ठीक है, हमारे पेरेंट्स होते हैं, उसी की तरह जो है लीडर बिहेव करता है अपने वर्कर्स के साथ, कि उसके साथ जो भी काम करने वाले होते हैं उन उनको वो है एक जो है फादर की तरह गाइड करता है, यानी कि वो कभी कभी उनको डांट भी देता है और कभी कभी उनके साथ प्यार से भी काम करवा लेता है, ठीक है। तो वो अपने ज़्यादातर जो अपने सबॉर्डिनेट होते हैं, जो उसके साथ काम करें, उसके नीचे काम करने वाले होते हैं, वो उनको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटेक्ट करके रखता है अपने फैमिली मेम्बर की तरह, ठीक है। तो ये आपकी पैटर्नलिस्टिक टाइप की लीडरशिप है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी ऐसी लीडरशिप का स्टाइल है जिसमें जो फादरली बिहेव करता है लीडर, तो आपकी, आपकी पैटर्नलिस्टिक लीडरशिप होगी। इसके अलावा लिकर्ट ने भी चार स्टाइल बताए हैं लीडरशिप के, जिनमें से क्वेश्चन आ जाते हैं। तो लिकर्ट का जो मैनेजमेंट सिस्टम है उसके अंदर जो चार स्टाइल है उनके नाम यहाँ पे गिवन है। एक्सप्लोटेटिव अथॉरिटिव लीडरशिप होती है, ठीक है, जिसके अंदर वो कहता है कि शोषणकारी आधिकारिक लीडरशिप है। बेनेवोलेंट अथॉरिटिव होती है, इसमें परोपकारी आधिकारिक बोला जाता है इसको। एक कंसल्टेटिव होती है जो सलाहकारी है, ठीक है, साथ में एक पार्टिसिपेटिव है जो कि सहभागी लीडरशिप है। तो ये कुछ लिकर्ट के द्वारा दी गई लीडरशिप के स्टाइल हैं। इसके साथ साथ जो आपका मैनेजरियल जो ग्रिड मॉडल है 1964 में बना था, ये रॉबर्ट आर ब्लैक और जैन मार्टिन ने बनाया था। इसके अंदर से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो इसके बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं। ये इनकी।
मैनेजरियल जो ग्रिड है ये इस तरह से गिवन होती है आपकी बुक्स के अंदर, जहाँ पे आपको ये मैनेजमेंट के स्टाइल मिलते हैं, कंट्री क्लब मैनेजमेंट या फिर लीडरशिप आप इसको कह सकते हैं, टीम मैनेजमेंट होती है, इम्प्रूव लीडरशिप होती है, प्रोड्यूस और पेरिस लीडरशिप होती है यहाँ पे, और एक middle of the road management होती है, ठीक है। तो यहाँ पे साथ में आपको दिया होता है कि जो लीडर होते हैं वो अपने लोगों की जो है लिए चिंतित रहते हैं, यहाँ पे जो है यहाँ के जो मैनेजर होते हैं वो अपने काम के लिए चिंतित रहते हैं, यानी कि यहाँ के जो लीडर हैं यानी कि लो टू हाई यहाँ पे चलता है, तो वो क्या है अपने रिजल्ट के लिए चिंतित रहते हैं। तो ये थे कुछ लीडरशिप के बारे में स्टाइल्स। तो अब बात कर लेते हैं जो फर्स्ट मॉडर्न थ्योरी जो दी गई है लीडरशिप की, वो आपकी ट्रेट थ्योरी है, ठीक है, आपको ये याद रखना है। और जो दूसरी थ्योरी है लीडरशिप की वो आपकी ट्रांसफॉर्मेशनल थ्योरी है। एक मैनेजरियल ब्रेक थ्रू बुक आई थी, ठीक है, वो बुक जोसेफ चुरान ने लिखी थी, इसमें से भी क्वेश्चन आ सकता है। और फाउंडिंग फादर ऑफ क्वालिटी जो माना जाता है वो एडवर्ड डेमिंग को माना जाता है। एक अनफ्रीजिंग स्टेप होता है आपकी चेंज मैनेजमेंट के अंदर या चेंज प्रोसेस के अंदर, तो उसका मतलब होता है कि लोगों को नीडेड नीडेड चेंज के लिए प्रिपेयर करना, यानी कि आगे आने वाले जो भी उनको जो ज़रूरत होती है जिस चेंज की, उसके लिए उनको तैयार करना अनफ्रीजिंग कहलाता है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो कि आपकी मैनेजमेंट के अंदर से या लीडरशिप के अंदर से पूछी जाती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Which of the following is not one of the major approaches to qualitative research? निम्नलिखित में से कौन सा गुणात्मक अनुसंधान के प्रमुख दृष्टिकोणों में से नहीं है? Ethnographic and phenomenology, case study, grounded theory या फिर नॉन एक्सपेरिमेंटल। देखिए अगर आपने क्वालिटेटिव और quantitative research पढ़ी होंगी तो आप आसानी से इसको पहचान पाएंगे कि इनमें से कौन सा जो है गुणात्मक अनुसंधान की अप्रोच नहीं है, ठीक है, यानी कि जो क्वालिटेटिव अप्रोच है, जो qualitative research है उसकी अप्रोच नहीं है। एथनोग्राफिक जो है वो आपकी qualitative research की अप्रोच है, फिनोमिनोलॉजी भी उसी की अप्रोच है, case study भी आपका qualitative research में आता है, ग्राउंडेड थ्योरी भी आपका qualitative research के अंदर आता है। तो देखिए जो आपकी non experimental research है वो आपकी quantitative research की एक टाइप है, तो ये आपका डी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। फ्रेंड्स तैयारी अच्छे से कर लेना क्योंकि एग्ज़ाम आपका डिफ़िकल्ट आने वाला है, इजी बिल्कुल भी ना लेकर के चलें कि आपका एग्ज़ाम काफ़ी इजी आएगा, ठीक है। तो आपको बुक की हेल्प भी लेनी पड़ेगी, तो इसलिए बुक्स भी साथ साथ पढ़ते रहें। साथ ही साथ जिस भी चैनल की वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वो भी देखते रहें। अगर आपको नेट का एग्ज़ाम क्रैक करना है, सिर्फ वीडियोज़ के ऊपर डिपेंड ना रहें और सिर्फ बुक्स के ऊपर भी डिपेंड ना रहें, दोनों की हेल्प आपको लेनी पड़ेगी। साथ ही साथ जो भी ऑनलाइन रिसोर्सेज है उनको भी आप साथ ही साथ चेक करते रहें।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, what term refer to the insider perspective. अंदरूनी स्तर के दृष्टिकोण को कौन सा शब्द संदर्भित करता है? Ethnocentrism, emic perspective, etic perspective और होलिज्म। तो देखिए फ्रेंड्स, पहले तो इसके राइट आंसर की बात कर लेते हैं। ये आपका जो है राइट आंसर इसका रहेगा एमिक पर्सपेक्टिव। अब इसके बारे में बता देते हैं, जो एमिक और एथिक पर्सपेक्टिव है ये जो है आपके क्वालिटेटिव जो रिसर्च है उससे रिलेटेड वर्ड है, यानी कि qualitative research की एक अप्रोच ही लगा लो इनको, ठीक है। यहाँ पे जो एमिक पर्सपेक्टिव होता है ये जो आपका होता है सिर्फ वन कल्चर के अंदर होता है, जैसा कि इसमें बताया ही गया है इनसाइडर पर्सपेक्टिव होता है। तो इनसाइडर पर्सपेक्टिव क्या होता है, जो कि कल्चर के अंदर से आता है, ठीक है, इंटरनल होता है, ये कल्चर के जो है क्या है अंदर से आता है। जैसे एग्जांपल के लिए आप जेंडर पर्सपेक्टिव देखते हैं वुमेन स्टडी के अंदर, ठीक है, कोई भी प्रोजेक्ट है आपका इंडिया के अंदर, ठीक है, देखिए तो इंडिया के अंदर की बात हमारी हो रही है तो इंडिया के अंदर कोई भी एक ही कल्चर की हम बात करेंगे तो ठीक है, ये वन कल्चर के अंदर ही आएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं ईटिक पर्सपेक्टिव की। जो ईटिक पर्सपेक्टिव होता है ये आउटसाइडर पर्सपेक्टिव होता है, ये आपका आउटसाइडर पर्सपेक्टिव है। जैसे कि कोई आ, अमेरिका का एंथ्रोपोलॉजिस्ट है, ठीक है, वो स्टडी करने जाता है अफ्रीका के अंदर, अफ्रीका के अंदर स्टडी करने चला जाता है, वो किसी ट्राइब की स्टडी करता है, तो वो जो किसी भी ट्राइब की जो स्टडी होगी या वो जो case study करेगा तो वो स्टडी आपकी एटिक पर्सपेक्टिव के अंदर आएगी। तो ये था आपका etic perspective and emic perspective. अगर आपने qualitative research पढ़ी है तो वहाँ पे आपको ये उसके इंटरनल जो पर्सपेक्टिव है वो देखने को मिलेंगे। उसके साथ साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। Which of the following involve the studying of multiple cases in one research study. निम्नलिखित में से किसमें एक शोध अध्ययन में कई मामलों का अध्ययन शामिल है? Intrinsic case study, single case study, instrumental case study या फिर कलेक्टिव case study. देखिए यहाँ पे मल्टीपल केसेस की बात की गई है, यानी कि ये कहता है कि मल्टीपल केसेस होंगे, ठीक है, किसके अंदर, वन रिसर्च के अंदर, यानी कि रिसर्च कौन सी होगी आपकी, एक ही होगी, तो इसका राइट आंसर रहेगा कलेक्टिव case study. साथ ही साथ इनकी भी बात कर लेते हैं जो आपकी case study की टाइप है, जो आपकी इंट्रिंसिक जो case study होती है, इंट्रिंसिक case study के अंदर क्या होता है, यहाँ पे जब आप स्टडी करते हैं तो यहाँ पे से एक ही केस होता है, जिसको एक केस के अंदर आप किसी भी आदमी को ले सकते हैं, कोई भी ग्रुप हो सकता है, कोई भी ऑक्यूपेशन हो सकता है, कोई भी डिपार्टमेंट आप ले सकते हैं, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन आप ले सकते हैं। तो आपका जो जो एम होता है यहाँ पे वो आपका एक्सप्लोरेशन होता है, ठीक है। और सिंगल case study के अंदर आपका सिंगल ही केस होता है, ठीक है। और जैसे कि कोई भी सिंगल थिंग हो जाती है यहाँ पे, और ये आपकी जो case study single case study है ये बेस्ट चॉइस मानी जाती है। अगर आप रिसर्च करते हैं तो बेस्ट जो चॉइस है सिंगल case study को माना जाता है। इंस्ट्रूमेंटल case study के अंदर क्या होता है, इंस्ट्रूमेंटल case study भी जैसे कि थोड़ी बहुत तो इंट्रिंसिक case study की तरह ही होती है। इंस्ट्रूमेंटल case study किसी भी पार्टिकुलर केस के बारे में आपको इंसाइट प्रोवाइड करती है, डेप्थ एक नॉलेज आपको प्रोवाइड करती है, ठीक है। इसमें आप क्या करते हैं इंस्ट्रूमेंटल के अंदर, आप जो जनरलाइजेशन है उसको रीड्रा करते हैं, साथ ही साथ आप थ्योरी भी बिल्ड करते हैं यहाँ पे, ठीक है। यानी कि थ्योरी बिल्डिंग का काम भी आपका इंस्ट्रूमेंटल case study के अंदर होता है। तो क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि कौन सी जो case study research है जिसके अंदर थ्योरी बिल्ड की जाती है, तो वो आपकी होती है इंस्ट्रूमेंटल case study. तो कलेक्टिव case study का जैसे आपको पता ही है कि यहाँ पे जो है मल्टीपल केसेस को लिया जाता है एक ही रिसर्च के अंदर। तो कलेक्टिव case study के अंदर मल्टीपल केसेस कैसे हो सकते हैं, जैसे कि आप किसी यूनिवर्सिटी के ऊपर रिसर्च करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे भी मल्टीपल केस आपके जो मल्टीपल डिपार्टमेंट है यूनिवर्सिटी के वो आपके हो जाते हैं। अगर आप हॉस्पिटल के अंदर ये करते हैं तो हॉस्पिटल के जो डिफरेंट डिपार्टमेंट है वो आपके मल्टीपल केस हो जाएंगे। स्कूल के आप करते हैं तो स्कूल के अंदर भी डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट है, तो इस तरह से जो डिपार्टमेंट है वही आपकी जो अदर केस है उसकी यूनिट बन जाएगी, ठीक है, यानी कि वही जो है मल्टीपल केस बन जाएगी। एक ही यूनिवर्सिटी के अंदर अदर अदर डिपार्टमेंट है तो वो अदर जो अलग अलग यूनिट है, ठीक है, वो आपकी क्या है कलेक्टिव case study के अंदर आएंगी। तो ये थी आपकी case study के बारे में कुछ नॉलेज जो आपके काम आएंगी नेट के एग्ज़ाम के अंदर। तो I hope friends आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे वीडियो पाने के लिए जो है वीडियो को शेयर ज़रूर करना। और अगर आपके कोई भी फ्रेंड Education paper की preparation में लगे हुए हैं तो उनको आप चैनल का लिंक सेंड कर सकते हैं, आप उनको चैनल की कोई भी वीडियो सेंड कर सकते हैं ताकि वो भी वीडियोज़ को देख सकें और हमारे चैनल से जुड़ सकें।